हेलो बच्चों, आप वापस आइए अपनी क्लास में। आप काउंटिंग चार्ट बनाएंगे। फर्स्ट काउंटिंग चार्ट 501 टू 600 और वापस 601 टू 700 तक आप काउंटिंग है जो अपनी नोटबुक में करेंगे। ओके, फिर देखिए अब हम 601 टू 700 तक हमारे पास में काउंटिंग दे रखी है, है ना। अब 700 तक काउंटिंग दे रखी है, 601, 602, 603, 604, 5, 6, यानी कि टोटल 700 तक दे रखी है। अब इसमें से ये आपको रेड कलर का क्या दे रखा है, एक बॉक्सेस बना रखा है, दिख रहा है ना आपको। इस रेड कलर के बॉक्स को शो करते हैं। ये कह रहा है कि जो बॉक्सेस के अंदर जो नंबर है वो आपको शो करना है। तो फर्स्ट बॉक्सेस में कितने नंबर शो हो रहे हैं, 612, फिर 614, यानी कि 613 बॉक्स में नहीं है। फिर नेक्स्ट लाइन में आइए, उसी के नीचे 621 वाली लाइन आ गई, फिर 622, 623, 624। तो 623 है जो बॉक्स में है, बाकी नहीं है। 631, 632 बॉक्स में है, 630 नहीं है, 3 नहीं है, 634 वापस बॉक्स में है। इसी तरह से आगे जो क्वेश्चन आएगा उसको भी हम उसी तरह से फाइंड करेंगे इसी काउंटिंग के अकॉर्डिंग। ओके, चलिए विंडो चार्ट में आइए। Window chart, window on the chart. First दे रखा है 612, 612, 614, 632, 634। जो पीछे जो चार्ट दे रखा था उसी के अकॉर्डिंग। अब आइए, also look at this window, fill in the blanks and write in word. आपको वर्ड में भी लिखना है और इस विंडो को भी कंप्लीट करना है। तो फर्स्ट देखिए विंडो को कंप्लीट करना है, तो यहाँ क्या दे रखा है बेटा, 678। तो 678 से पहले कौन से नंबर आते हैं बताइए, 677, और इससे पहले नंबर कौन सा आएगा, फर्स्ट बिफोर नंबर 676। तो ये आपकी लाइन कंप्लीट हो गई ना। चलिए अब आगे चलते हैं।
नाइन्टी सिक्स आया है तो यहाँ हो जाएगा सिक्स हंड्रेड नाइन्टी सेवन और ये वापस सिक्स हंड्रेड नाइन्टी एट। ये कंप्लीट हो गई। अब हमारे पास क्या बचा है? अब देखो यहाँ सिक्स हंड्रेड सेवेंटी सेवन है और यहाँ क्या आ रहा है सिक्स हंड्रेड नाइन्टी सेवन, तो इन दोनों के बीच में क्या बच गया हमारे पास में सिक्स हंड्रेड एट्टी सेवन। ये हमारी काउंटिंग कंप्लीट हो गई। ओके, अब इसको वर्ड में लिखते हैं, क्या लिखा जाएगा? सिक्स हंड्रेड सेवेंटी एट है ना, तो सिक्स हंड्रेड सेवेंटी एट। ओके, अब इस क्वेश्चन को करते हैं। ये लिखा है सिक्स हंड्रेड सेवेंटी सिक्स है, तो सिक्स हंड्रेड सेवेंटी सिक्स। ठीक है, तो आप इसी तरह से थ्री क्वेश्चंस जो हैं वो प्रैक्टिस में करेंगे। ओके, अब आइए let's play games on number line. अब नंबर लाइन पे हम गेम्स करते हैं। तो some numbers are right below in different shape, hang these at the appropriate place. First देखिए, ये आपको नंबर बार दे रखी है, नंबर लाइन ये दे रखा है कि 755, यानी कि 701 से 710 के बीच में ये जो स्मॉलेस्ट लाइनिंग दे रखी है ये टोटल कितनी है 9, और जैसे ही अगले स्टेप में आएंगे वो 10 में कंप्लीट हो जाएगी। ओके ना, तो देखिए 701, फिर 2 3 4, ये 5 हो गई, 7 6 7 8 9 और ये 10। ओके, अब इनमें से आपको ये चार्ट के अंदर फिल करना है। तो देखिए 713 कहाँ लिखा है, तो 713 कब आता है, 10 के बाद में, है ना। तो देखिए 10 कहाँ है, ये 10, ये 1 2 और ये 3, तो यहाँ नीचे आइए, बॉक्स बना दिया है ना बेटा। ये कितना है 713। ओके, फिर 778, अब 778 कहाँ आएगा, 70 की लाइन में आएगा ना, तो ये 70 और ये 1 2 3 4 5 6 7 और 8। अब इसका बॉक्स कैसे दे रखा है, राउंड शेप में, 7 7 8। ओके, अब आइए नेक्स्ट 827 पे। अब 827 कब आएगा, अब यहाँ पर आपको लाइनिंग ज़्यादा बढ़ा दी है, वन एट हंड्रेड वन, फिर 20 लाइनिंग्स दे रखी है, 27, तो 20 के बाद में 7 काउंट करो, ये यहाँ, तो कैसा बॉक्स बना है, ऐसा, फिर 827, ओके ना। फिर देखिए ये दे रखा है, ये बाकी के आप कंप्लीट करेंगे। यहाँ देखिए 950, अब 950 कहाँ है? 901 से लगाकर 945, 46, 47, 48, 49 और ये रहा 50, तो इसको 950। ओके, तो इसी तरह से आपको कंप्लीट करने हैं। 905, तो 1 से लगाकर ये रहा 905 हमारा, ट्रायंगल शेप में करना है इसको 905, है ना। 725, अब देखिए 700 कहाँ है, 720, ये 5 आ गया, इसको पेंटागन शेप में ले लिया है, तो 725। ओके, अब 898 कहाँ आएगा, इस लाइन में, है ना। 890, 90 के बाद में ये 8। अब इसका शेप कौन सा है, हार्ट शेप में, है ना, 898। फिर 928 कहाँ है, फाइंड करिए, 15, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28। इसका शेप स्क्वायर शेप में है 928। बाकी आप कंप्लीट करेंगे। ओके गाइस, अब आइए यहाँ सी अंडरस्टैंडिंग देखिए, 900, 1008, तो 1000 प्लस 8 1008, फिर 1012 है तो 1000 प्लस 12 तो हो जाएगा 1012, 1208, 1000 प्लस 208, 1208। ओके, फिर do this, fill in the blanks, 777 equal 777, 540, तो 540 को कैसे लिखेंगे, 540। ओके, 888, तो यहाँ 8 दे रखा है तो 800 बनाएंगे पहले तो इसको, फिर 80 लिखेंगे, फिर 8।
One thousand nine hundred forty, तो यहाँ हमको फोर्टी दे रखा है। अब वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड लिखना है, तो वन थाउजेंड थाउजेंड नाइन हंड्रेड, यहाँ स्पेस नहीं है, नाइन हंड्रेड फोर्टी। फिर यहाँ देखा है वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, तो one thousand six hundred forty eight, तो ये फोर्टी ये एट ये साथ में हो जाएगा। फिर one thousand five hundred fifty three है, तो वन थाउजेंड हमको ऑलरेडी दे रखा है। अब लास्ट में क्या बच गया हमारे पास में, फाइव हंड्रेड फिफ्टी थ्री है ना। अब इसको वर्ड में करेंगे, one thousand five hundred fifty three. Okay, bye.